कैसी विडम बना है ना? हम नियम काइदों और समाज के नाम पर हमेशा औरत को दबाते आएं लेकिन हम फिर भी औरत का इस्तमाल करना उससे पैसा कमाना ये नहीं छोड़ते हैं समाज में उसकी सही जगा, उसके अधिकार और उसे आजादी देने से कत्राते हैं हमारी आज की कहानी कुछ ऐसी है, जहां एक तरफ एक लड़की की डिजिटल बोली लगाई जा रही थी तो वहीं दूसरी तरफ एक साधारन मिल्ल क्लास महिला अपने अस्तित्व के लिए लड़ रही थी आगे याप, बिल्कुल सही समय प्याए हो अवाटो की सामने से आज हमारे शादी के एक महीने की सालगिरा है तो मैंने आपका मनपसंदीदा खाना बनाया है तो मैं खा के आया हम और ये एक महीने की सालगिरा क्या होती? थोड़ी बेड़ बास हो जाना जब से हमारी शादी हुए हम पास ही नी आए है लड़कियों के एतना हो थापन यही संसकार दियेंगा तो हमारे माब अपने तो है गुरटो सुरे दोजे जाँ एसे मुझे एकता चाहिए आप अब सरा है रिष्मा जी आपके जैसा दूसरा कोई नहीं हूँ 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 हो गया रिखाना कितने गंदे फोटोस कीचे है बिट्टू क्या ही सही तो लिए नहीं है ना सही तुम जाओ यहां से में राजू को बोल के फोटोस कीच वा लोंगी वो अच्छी फोटोस कीचता है कुछ नहीं आता तुम्हे क्या मममा ऐसे ही बिट्टू को डाट दिया मममा आपकी एज हो गई है तो दिखेगी ना मकवास मत कर समझ में आगई बात मममा आपना इवेंट मैनेजर है बट एज का टेंचन ना किसी हिरोईन से कम नहीं लेती हो एक सिकिन हाँजी मिर्जा साहब वद्दे आरा ना आपका तो पार्टी की बोकिंग अगिरा कब कर ली है ओ से और को देदी बोकिंग ठीक है, ओक सलाज का तीनी वाही आता है ये जग प्या चारलो को कर दोकिंग ये तो बड़ी सुमें ना जाता है बोड़ी आता है का ये बोड़ी आतिरा ड़का जयास हाँ मे आण अन्यान का आता है जड़ी कि अगले वाही चारल समय कर दूप स्टश बार्व दॉक्तर? हे? यहाँ क्या करने है? कल भूमना मुवी देखने जाएंगे तो याज से फिल्म स्टार्र्ट होने के पहले आज आणा है बिस मम्मी देख लेगी ना तो प्रॉब्लम हो जाएगी सना मुवी देखने अगले अपते चले क्या पेट्रोल बराने के भी पैसे नहीं मेरे पास और इंटरव्यू भी मुझे बस से ही जाना पड़ेगा अरे ट्यूब लाइट तो पहले बताना चाहिए था ना रुको यह क्या कर रही हो सना यह अच्छा नहीं लगता यह यह लो अरे मैंने कहा यह लो और हाँ कल तुम बस से नहीं बाइक सी जाओगे और वो भी एकदम हीरो बनके ठीक है? तेंक यह यह मैं एक एक पैसे के लिए तासर हो और यह सना की बच्चे इस गढ़े पैचाओ लारी है मैम मैंना आपके लिए कुप समान लेकिया है नहीं यह फाउंडेशन ना यह आपके स्कंटून के एक दूम बेस्ट रहेगा पता है? और हाँ यह यह कॉंटर है इससे आपकी सारी स्ट्रेस लेंज शुप जाएंगी राजयो तो बेस्ट है ना? जहां सब लोगों को यह लग रहे है कि मेरी उम्र दिखने लगी है मातू मुझे अब भी खुबसूरत मानता है ना? मैं आपके चेकर में तो इस लाइन में आया हूँ आप तो जानती हो कि मैं आपको पूछता हूँ आप जब डान्स करती हो ना? तो इस्तम अपसरा लगती हो और हाँ मैं मैंने ना एक चीज़ और मगाई है यह मसकरा मैंने एक वीडियो में देखा था इंग्लिश पूल डांसर को मैं लगा के दिखा हूँ आपको वाँ राच्यू कमाल लग रहे हूँ अच्छा वैसे आज के लिए कौन सा डांस्टेप चल रहे हैं नहीं कुछ पता है कि मैं एक वीडियो में देखा था था उसमें पता है एक लड़की वाँ एकना एक पूल होता है और वह अशे पूल को पगटती है वह एसे में फिप्स लगती है मैं अशे से राचु तू एकनम देखो ना कैसे बात करती है मुझसे अरे सॉरी-सॉरी प्लीज इतना नारास मतो पर एक बात बोलो राचु तू ना इतना अच्छा लग रहा है कि तेरी तू बोली भी लग सकती है जाए क्या हो अच्छाब कोई कम्लेंड लिख्वानी है जी साफ पताए साफ मेरे बेटी एकता कल रात उसका फोन आया था कि सुबह घर आगा लेकिन अभी तक आई नहीं यही रहती है दो गंटे की दूरी पे मैं सुबह जल्दी उड़ चाता हूं तो मैंने बहुत फोन गगाया ना तो मेरी बेटी एकता ने उठाया और ना दमाज जी ने मैं खबरा आ गया और घर चला गया यही सेक्टर तीस में वहाँ भी ताला लगा हुआ है तो मैं आपके पास आदे है साब फोटो है उसका आपके पास अपका नंबर बताई ठीक है जैसे ही कुछ भी पता जलता है आपको बतादें साब अमारी बेट्टी को जल्दी ठूँदी हम पुरी कोशिश करें अलो पिये से मिश्रा बोल रहा हूं ठीक है मुझे लोकेशन भी बेश करें हम वहार आते हैं सिंग यो चाचा अभी गया ना उन्ही जल्दी से बुला खिला फोलिसको इस बात का शक था कि शायद उसका रेप करने की कोशिश की गई थी या फिर किया गया क्या किसी राज चलते ने उसके अकेलेपन का फायदा उठाया था या राजन ने अपने राज को छुपाने के लिए उसे हमेशा के लिए खामोश कर दिया था या फिर बात कुछ औरी थी संग्राम जी आप बोल रहे है कि आपकी बेटी ने आपको बताया था कि राजन ने उसे दोका दिया जूट बोला किस दोके की बात कर रही थी वह कैसा जूट कुछ पता है आपको बाबुजी आप का है मैं आको कब से फोन लगा रही हूँ आप फोन उठारे ना चुटकी फोन उठारी है चुटकी को परिच्छा दिलाने गया था बेटा फोन धर के भूल गया था मैं आपकी साथ नहीं रहना चाहती क्या क्या दमाजी ने वो इंसान बड़ बड़ा दूके बाबुजी देख बठा शादी से पहले जिंदगी कुछ और होती है और शादी के बाद बड़ जाती है तो दमाजी से बाद चीफ करो इनको समझो समझे ले समझाने का बाथ नहीं रहे बाबुजी मैं बस घर आना चाहती हूँ क्या हुआ शाद जैसे ही कुछ पूछता वैसे ही राजन आ गया मेरी बेटी ने अपना फोन काल दिया एकतागर इतनी रात को गर से बाहर निकली थी अकिली तो मतलब बात कुछ बड़ी होगी शाद मुझे लगता है कि राजन के आने के बाद जगडा और बढ़ गया हूँ शाद मेरी बेटी का कुन किया है शाकराम जी आप चिंता मत कीजे आपके बेटी के कातिल को हम जरूरू पकड़ेंगे इंस राजन का अट्रस रहे है उसका फोन भीड़ रहे है स्विच्टाफ अब फिकर मत कीजे विलाल अब घार जाए हम आपसे जल्दी कॉंटक करें ए राजन दो गारत जरी तारो तुलो जरी सारसमान वैसक वैसी पड़ा हुगा सर एक्ता की फादर में बता थे कि राजन और एक्ता के वीच को प्रब्लेम शल गए वो सकता है गुस्से में राजन एक्ता को मार गी लेकिन अगर रेप हुआ है तो वो अपनी बीवी का रेप क्यू करे हो सकता कोई और भी इंबॉल्ड हो पूरे घर के अच्छे से तलाश रहो सर सर राजन की कबर्ट से ये कॉस्मेटिक सामान मिला है और भी अंदर और सर ये टाइरी मिली है इसमें क्लाइन के नंबर्स है और ओर्डर नंबर्स है शायद ये राजन होलसेल में कॉस्मेटिक सामान खरीड़ करें पर लोकल स्टोर्स में बीचता था शायद यही उसका बजिंस है इन सारे क्लाइन से कॉंटक करो पता करो राजन कल इन में से किस-किस से मिला था सर पूछ पूछ उक्टाश करो जी सर, मैंने में देख़्ाइए. इतनी जल्दी बन करके चला गया? बदाल लगो, क्याच्छत करें. सर. बदाल राजू राजू राजू, यह है मेरी मॉम का पैट राजू. जार, कभी तो मुद्वाली हर्कत कर लिया कर शादी हो गए तेरी. अपना नहीं, तो अपनी भीवी का तो ख्याल रख जाओ अपना नहीं, तो अपनी भीवी का तो ख्याल रख इसी मर्दानगी दिखाऊ हुआ ना याद रखी लिए अरे मिल जाएगा मम्मी, यार तुमें पोता हाँ मेरी बात होगे दोक्टर से अरे वो ये बोल रहा है कि मैं एक दम ठीक, स्वस्तुम् आप जादा मसोचो अगले साल आपको पोता मिल जाएगा मम्मा अच्छा ठीक है, राम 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 थैंक यू सो मच माम आपने मुझे अपने घर में पना दी उसके लिए मैं बस एक दू महीने की बात है, एक दू महीने में मैं अपने घर का जोकाड कर लूगा और तब तक मैं मैं आपके घर का काम भी कर दिया करूगा पर आपसे डांस भी सिखिऊगा मैं ठीक है थैंक यू मैं आपसे अपसे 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 जानता है लेकिन उस दुकान वाले की डिटेल्स मिल गई बदूर मिश्रा लोगों ने कहा कि उसके और तो भी बड़ी नजर थी क्या है सारी भाबी जी कई बार राजन की धर में उसे ताग्जा करते हुए देखा गया है अब हमें देखकर दुकान बन करके बागिया हुए लेकिन सर वो हैंडिकएप है उसके काम में पुलियो है हा लेकिन इसके मतलब यह तो नहीं है कि वो क्राइम नहीं कर सकता अपने करियर में इसे बहुत सारे क्रिमिल्स देखे हैं मैंने राजन के घर पे नजर रखो एको राजने मदूर आते हैं कि उनके एरिय में कोई सीसी टिवी सर वह लोकल एटी पूराने लोवर मेडिल ग्लास है सर वहां सिर्फ एक सिसी टिवी गैमर एक मेडिकल शॉप उसकी फुटेज मंगा लिए चिक यह लए टैस करके जंदी आया अर्या मा क्योंने बन भारे है डॉट्टर ने तो कहा था यूज में कोई कमी नहीं बिट्टू मैं जारी हुना हाने कोन यह आपर रखके जारी हुए किसी का भी फोन आगा ना तो बोल दे ना मैडम मेटिंग में वीजी है और मैं उनका मैंनेजर बात कर रहा हूँ अपलीस अच्छे से बात करना ठीक है? आप राजन यादव को जानते हो उसने इस नंबर पर कई बार बात किये हाँ, वो हमारा मेकप सप्लायर है आपने उसे लास्टेम कब देखा था? हमें उसे उसकी पतनी के मौत के बारे में कुछ पूछताच करते है लेकि मैडम वो तो हफते के हफते आता है मौत करते है वो मै गाद सना तुझे पता है मैंने तेरी फोटोस ना अपने सोचल मीडिया के अपलोड की यून वाट इतनी कॉमेंट्स आया सना तुझे पता नहीं है तुझे कितनी ओफस मिल सकते हैं इस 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 मॉडलिंग के मुझे ना MBA करना है, देखना ममा मैं कैट में जरूरु टॉप करूँगी Sanha, मैं समझ सकती हूँ प्लीज, अपनी मम्मी के लिए, अपनी खर की कामपनी के लिए प्लीज, Sanha, वैसे भी पैसों की बहुत तंगी चल रही है और कमपनी को रिवांप की बहुत जरूरु रहत है अगर आप कह रहे हो, तो I will do it आँ, जाए बीब थाइंक यू सर, एक्ता की पोस्मॉटम रूप एक्ता का रेक हुआ है, उसके बॉड़ी पे सीमिन भी मिला है उसके सर पे किसी भाली चीज से वार किया लिया बॉड़ी पे मार्क्स जो है, वो रात की स्ट्रगल के, लेकिन सर, मौत का कारण स्ट्राइब लेकिन सर, मौत का कारण स्ट्राइब और डेथ टाइम है, सुबह पाथ से साथ बजे के लिच ठीक वैसा ही जिसे हमने कैस किया, मतलब कोई नया क्लू नहीं है सर, हो सकता है एकता का रेफ मारिटिम रेप हो? शाली ने मुझे डाउटफूल लगता है मेरी एकता की एक फ्रेंड पारूल से बात हुँ, रक्सर लड़किया फैमिली से ज़ादा इसी बात ही अपनी दोस्तों से इसा शार करती है एकता ने भी वही किया तू अरूल ने मुझे बता है कि राजन ने कभी उसे चुवा तक नहीं और इंफेक उन दोनों के बेच पती-पत्नी वाला रिष्टा भी नहीं मतलब राजन रेप नहीं कर सकता लेकिन फिर भी रेप तो हुआ है और उसके बाद से ही राजन फरार है एकता का फोन मिला? नहीं सर, नहीं मिला राजन का फोन भी बन लेगा सर राजन के एक भर से जो एन्वोईस और क्लाइन लेसमी सबसे बात है लेकिन किसी को नहीं पता राजन का है और उनका वह पड़ोस ही मजूद? सर, उसका फोन अभी स्विष्ड़ोफ है? उनके मोबाइल सर्विस प्रोड़े से बात करो मुझे पिछले अरतालीस घंटे की मोबाइल लोकेशन और एक महिने के सीडिया से यह सर और राजन के गर पे नज़र रखो जल्दी कुछ करना पड़ेगा मुझे परता था? तुछ इंच अपा हुआ ति मैंने कुछ किया नहीं है तो ने कुछ किया या नहीं मुझे कोई फरकनी पड़ता तेरी बात सुन्दे अध्यान से तुझे मेरे काम करना हो पाड़ा सर, एक्ता के घर के पाथ वल असी सिटिव फुटेज सर, ये देखे एक्ता अपने घर से रात को सबाग्यार बजे निकली है मतला अपने पिटा को फोन करने के फॉरण बात जी सर सर, ये राजन है ये उसके पीछे आता है कुछ बात करता है एक्ता रुख जाता है और एक्ता उसके साथ निकल जाती है इसको देखका तो लग रहा है कि दोनों में सुला हो गई सर, अब ये देखे ये मदूर है, अपनी हैंडिकाप स्कूटर लेके आता है और इनके पीछे निकल जाता है इसका मतलब मधूर उनका पीछा कर रहा था लेकिन क्यों? और एक्ता और राजा निजिनिरात को कहां जा रहे है हम्, फॉफेट शुफेट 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 ये मममा आप ये कैसी कपड़े दे रहे हो? ऐसा लग रहा है आप मेरी मॉडलिंग जैसे बेचने के लिए फोटोशूट करवा रहे हो अरे सना ट्रामा ने खाता मोता इस वेवकूफ लड़की का अरे ये मॉडलिंग मॉडलिंग का फोटोशूट आई है, शादी का नहीं है अब सारी तंगी तूर सभी की कॉल रिकोर्स है वो पब्लिक हॉलिडे सा इसलिए थोड़ा वक्त लगए सबको हॉलिडे मिलता है अपमको चोड़ के क्या देर आये दुरूस्ता है, कुछ काम का है? मदूर के कॉल रेकोर्स में सभी कॉल सामान के डेलिवरी के लिए एकता के कॉल रेकोर्स में उसके फादर का नंबर इसके पती राजन और एक दोस्तों के नंबर बोपना ट्रीटमेंट मेरे पास कलवा था था, एक नबर तु सांव किसी डॉक्टर दूबे का नमबर उसके साथ राजन की अकसर बाते हुआ अधर जिसुन राजन औरेक्ता गाया उस दिन भी राजने डॉक्टर दुबे से इन वार बार। सुबह नौ बजे लुपहले साधे तीन बजे और रातेट बजे हैं। जर्ट लोकेशुन? राजन एकतार मदूर। टिनों की मुबल की लोकेशन डॉक्टर दूबे के एरिया की, इंदरपूरा में. सर, राजन को पॉफॉर्मेंस निजाइटी था. यून वाट आमीन. वो अपना टीटमेंट मेरे पास कलवा रहा था. एक देन अच्छानक उसकी वाइफ मेरे पास आई, रोने के गड़ाने लगी. तो राजन का सच मुझे उसे बताना पड़ा. अलाके उसकी वाइफ एक्ता के जाने के बाद मैंने राजन को कॉल करके सबको सच-च बता दिया था. फिर बारा सभा, बारा बजे के आसपस रात को राजन वापस आया, एक्ता के साथ. शायद वो चादा था कि मैं उसकी वाइफ को कन्वेंस करूं कि वो ठीक हो जाएगा. दोक्टर साब इचनी परसनल बातों के लिए डोक्टर पेशेंट्स को आजी रात को भी एंटेजियन कर ले दे. तेखें सर, मैं आपसे कुछ चुपाऊंगा नहीं. अच्छली मेरा लाइसेंस रद दो गया था. तो मेरे पास जो पेशेंट को बजाएगा. अपका लाइसेंस रद दो गया. और आप राज़न का टीट्मेंट कर लें. इस तो इली ग रहे? दरशल बात सिर्फ इतनी है कि मैं उसका साइक्लोजिकल ट्रीटमेंट कर रहा था विटामिन और टेबलेट्स के आप से राजन का फोन आपके एरिया में सब्सक्राइब तक था और एकता कार आपको तीन बजे कर था और आपने देड़ बजे राजन को कॉल भी किया ता सर देखिंगे एकता का फोन मेरे एरिया में क्यो था कितने वजे था वो मुछे पता नहीं लेकिन मैंने डेड़ बजे राजन बजू दरूर फोन किया यह जानने ज government Olá लेकिन उसने बताया कि एक्ता नहीं मानी है. मतलब? मतलब यह कि मैं जानना चाहता था कि एक्ता मानी है नहीं लेकिन राजन ने कहा कि वो नहीं मानी है. और एकतअ केहना था कि वो तब तक अपने माइके में रह गो द तक राजन का टीटmęट पूरी तरीके से पता नहीं हो जाता मुझे लगता है कि एकता मानी नहीं हो गए तो राजन डर गए कि उसके सचा ही सामने आ जाएगी और इसलिए उसे मारताई Sir, मुंकीन की मेलगों के चक्कर में, राजन ने एक्ता का मुड़र किया. लगिन सब रेप ? Sir, हो सकते है, राजन ने अपनी मरदान की प्रूव करने के लिए, एक्ता पे जबरदस्ती करने की कोशिश की, और फिर गुस्रे में उसे मारे की. हो सकते है, ऐसा करो. जंगल के रास्ते में आसपास जितने भी CCTV फोटेज मिले तो, फिर सेख करूँ, और राजन के बैंक डिटेल्स वरिफाइ करूँ, और उसका क्रेडिट काड सर्विलेंस पिड़ा, अगर शेयर चोड़ कर भागा है, तो कोई तो ट्रान्जेक्शन करेगा, सुछाफ मेरी बाद ध्यान से सु, आस दुरा जिन के साथ सुईगा, वो तुझे पेट से करके जाएगा, मैं किसी परागमर्द के साथ नहीं सूँगी, परागमर्णा किसी परागमर्णा करें से नहीं से नुटेंना। मधूर ने अभी अपना मुपाइल वालेट यूज़ किया, उसे क्रेस कर रहे हैं, उसने एक होटैल में चेकिन किया, गुट पड़ा मुट लिकरो उसे सब क्या हुआ तुमेरा मुझे ना ये रात भर जाके पार्टी और इवेंट्स मैनेज नी करना है मुझे ना तुम्हारे साथ शादी करनी है एक सिंपल लाइफ जीनी है बच्पन से देखा है ममा को ऐसे काम करती हुए मुझे वैसी लाइफ नहीं चाहिए आज भी ममा भार गई है ऐसी होता है ये मॉडलिंग और इवेंट्स का काम को आज इस रात को आप फैदा के में उढ़ाया जाए साले समझते के हैं खुद को बोलते हैं उमर होगी है मेरी साले साले साना वह ममा वह एक सेंट है ममा ये मेरा बॉइष्रेंट है मैंने इस हां बुला है साथ आग़ए साथ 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 तेरे फोन से तेरा सारा क्यरक्टर सर्टिफिकत मिल गया है पता हमें कि उख्षुपके एक्ताटी वीडियो बनाता है और बाकी औरतों को भी ताड़ता था तेरी ना शकल भी रेपिस लिखा हुआ है सब में टेरा आपाई जाटी लेकिन हमने CCDV कैमरा में देखा है तू राज़न और एक्ता की पीछे गया सडक पे चलने वाद भी किसी रह किसी आगे पीछे तो होता ही है ना इतना पीछे कि पीछे पीछे चलते चलते उनके फैमिली डॉक्टर के पास पहुच गया हमारे पास तेरे मोबाई लोकेशन और कॉल रिकॉर्ड सब है और CCDV में भी दिख रहा है कि तू रात में रंजना और एक्ता के पीछे गया था मैं एक्ता को पसंद करता था बहुत ज़्यादा मैं जन्मजात अपाई जाते थी उससे कौल श्यादी करता मत्ती के लिए दरस गयाता साफ में एक्ता तो वैसे भी अपने मत्ती से दुखी थी इसलिए मैंने सोचा कि या सोचा कि उसका रेप कर दूखी जब रेप नहीं एक्स्ट्रा मेरिटा लब है और उस राज जो मैंने लेगा उसके बाद तू मुझे मेरा सब्ना सच होता दिखाई देने लगा तू मुझे आपका सारा सच पता चल गया है तु मेरा पीचा तर रे थी? हाग किया तु मारा पीचा हुआ लगा जब सत्याच हाग कियो अछानी याग अगा तो stay up और नहीं सामनी आ बटाई मुझे, क्यो दूपादिया मुझे तो पुझे सभा तूम सभा पुछी पुटले मुझे शादी से पदे भी तुम्हें बता देना आजिया था मैं उसका हाथ भाग लिए तुम चट इन सान से मैं खुद चली जाओंगी साब मुझे लगा एक्टा राज़त को छोड रही है तो क्यों ना मैं उसका हाथ पाग लिए इसलिए मैं तुरत दुकान की तरव भागा अपने स्कुटर लिया एक्टा जी को लिफ्ट देने के लिए साला कबाब मैं अड़ी फिर भीच में आगिया साब मुझे लगा वो एक्टा को इसके माई के छोड़ने के लिए ले जा रहा है मेरे साब भूठ सवार्ता साब इसलिए मैं लोड का पीचा नहीं चोड़ा क्योंकि मैं ठान लिया था कि आज मैं एक्टा से बात करके ही रहूंगा पर वो तो उसे किसी डॉक्टर दूबे क्या ले गया साब मैंने देखने के बहुत कोशिश की के अंदर क्या चल रहा है पर मुझे कुछ दिखाई नहीं दिया और एक तही मेरी इकलोती उमिद्थी साब क्योंकि उसके पती ने तो उसको छुआ तक नहीं था और तालाचुदा का ठपा तो उस पर लगने ही वाला था इसका मतलब दोक्टर दोबे ने उमसे चूट बहुती है मैंने उस दिराफ लोगों को एक्टा के गर के बार देख लेता साब इसलिए में डर के बारे दुकान बंग करके कहीं चिप किया मुझे लगा एक्टा ने मेरे गलाब करती होगी इसलिए मैं अपने घर भी नहीं आया और मुझे तो बता भी नहीं था साब के एक्टा मर चुकी मैं साज बोल रहा हु साब मैंने कुछ नहीं किया इसके अच्छे से धुलाई करो और उस डॉक्टर को भी बुला उसका भी ट्रीटमेंट करते है इन दोनों का सीमें सेंपल और एक ता की बॉड़ी पर मीले सीमें से मैच करो अबलना रिपोर्ट जल्दी चाहिए दोनो इससे अब मैंने कोई ठीक हिजा हिजो पेश्मा जी आपकी या सना की किसी से कोई दुश्मनी या फिर कोई लड़ाई जगड़ा मेरे बेटी सबसे प्यारी थी सेर लेकिन वो उसका नला एक बॉइफरेंट राज सर हो ना हो ये ये सबकुछ उस राज का कि अधर है वह उसे ने मेरी मेरी सना को मार कर सबकुछ लोट लिया इस राज का कोई कंटेक्ट है आपके बास एक बर सना के फोन से उसका नंबर जो रहे था, उसे तम काने के लिए एक सेकेंड सर्च इस राज को सोशल मीडिया पर सर्च करो, इसका फोटो निकालो और सर पिलेट करवा राइट सर्च सर्च इस सीमें सेंपल मैच हो गया है, हमें बता है कि तूने ही एकता को रेप किया अब सीधी तरीके से बता दे कि उस रात को क्या हुआ था, राजान और एकता तेरियां क्यो आए थे अट सर, राजान नॉर्माल आपी नहीं था सर, वो अपना सेक्स चेंड करवाना चाहता था उसका ट्रीटमेंट मेरे बास करवा रा था सर उसने किसी प्राइवेट डांसर को देखा था तब से इसके दिमाग में यह भूत था कि उसे उस डड़की जिसा बनना है गुड़, इंप्रुमेंट तो है पैदाशी दिक्कत है तुमें अब टीटमें में थोड़ा टाइम तो लगीगा तो फिर आगे का कोर्स कब शुरुकर जब तुम डेड़ला गुरुपाद होगे तब देड़ला एक दवाईया मंगानी है इतना पैसा नहीं है डॉक्टर मेरे पास ट्रीटमेंट अजर बीच में रुग गया तो च्या हो सकता है तो मैं बताए लेकिन प्रॉपर सर्चिरी के लिए पैसे नहीं थे सर उसके पास दिन राजन की बतनी एकता मेरे पास आई इसको देखते ही मैं एकता पर फिदा हो गया था सर मैं अपने पेशिंट के बारे में सब कुछ तो नहीं बता सकता मैं आपके हाज होता हूं मेरी शादी का सवाल है आप प्लीज बताए ना मैंने राजन को एक ओफर भी दिया राजन पर तू कह रहा था कि तेरे पास प्रीटमेंट के बैसे नहीं है और सोच रहा था कि मैं थेरी बीवी से काम चला लूँगा वैसे भी तुझे तो कोई उस डॉक्तर साब को दिये थे अपनी राज किर अपर तुम जा रही हो तो तुम जा रही हो तो तुम्हारे गहनों के क्वया कि मनताता स الب तुम जाओ अंदर रोड़न को दे दे थेए तुम्हाद हंने जाओ इंके साथ अंबap तुम जे हो अनके साथ अन्प और आछ बाहर से दर्वासा बंधर के भाग कि एक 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 तका फोन मेरे गर पे छूड़ गया था सर मैंने उसका इसका मोबाइल भी तोड़ दिया था और उसके बाइद राजन ने तुछे फोन नहीं किया नाई सर सर, सर, सरा की बॉइफिन राज को पेट्रोल टीम ने हाइवे से उठा लिया सर, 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 सर मुझे बागने वाले था पर अचानक से मुझे कॉल आया कि सरा कमडर होगी और मैं डर गया सर इसलिए मैं भाग गया था फोन आया, किसने किया था वो तो सर मुझे पता नहीं कोई आदमी था पीसे उसे सर उसने काल किया था साना ने तुझे अचाना भागने क्लिको कहा सर, वो उसकी माह उसे बेचना चाहते थी ममाना मुझे बेच रही है, मैंने खुद देखा है, वो मेरी ओनलाइट बोली लगा रही है अब बताओ करना क्या है हम भाग चलते है सर वो आई है नहीं, फिर मुझे लगा कि शायद उसकी ममाना उसे पखण लिया हो मैंने कॉल भी किया था, पर उसने मेरा कॉल नहीं उठाया इसलिए मैं सर फिर घर वापस आगे मैं रात को 11 बज़े से लेका सुभा 8 बज़ तक मैं अपने घर पर ही था, सर चेकर उसकी अलबाई सही है माँ अपनी बेटी को कैसे बेच सबती है सर सर लेप्टोप मेला है सर्णा के ऑक्ष्ण के एवेंट उसके बंदे के पहले तक लाइव चलगा तुम्हारी बेटी को तुम्हारा सच पता चल गया था और इसलिए उसने घर से भागने का प्लान बना है लेकिन तुम्हे तो हार बरदार्श है निगा इसलिए उसे मार के अपनी बेटी को बेचना इतना जरूरी था जिंदा होती तो मॉडलिंग करवा लेती उसे मार के मुझे क्या मिलेगा और कौन बंदा था तुम्हारे साथ मेरी और सना के अलावा मेरा ड्राइवर बिट्टु मेरा मेकप आटिस का मसिस्टेंट राजू मतलब राजन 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 यादाओ जी यह हाँ यह हाँ यह है लेकिन जब मैना इन मारे मैंजर से बात तब इससे साथ मनाते है कि उसने राजू को नहीं परीगा हाँ वा अपकी बिट्टु से ही बात हुई होगी वो मेरा ड्राइवर का मैनेजर भी है के राजन अपका है वो तो आप लोगों के आने से पहले ही चला गया था साना को ढूंडने नहीं हमसे छुप कर गया है राजन का नहीं पर इसे लो और ट्रेसिंग बढ़ा और यह बिट्टु जीस ने जूट बोला मुझे लगतर दोनों मिले हुए उसको ठाव और इनके घर के आसपास के CCTV चेक करो पता करो सना साही में जिन्दा गर से बाहर निकली थी या फिर जूट बोल रही है प्राइब अधिए प्राइब भाण गरसे लेखास के साही में जूट बोला बाहर आसए प्राइब लुट फ़्माइब इसे लेखास के जूट अधिए मैं नहीं ज़ा करें ? मैं नहीं नहीं करें सा मुखा के बोल रहु वह साथ मिभाज हो सुमेशे सब मैं कुछ जच्छेंज और परेशन के पैसे कम पढ़ गये तो माप पेटी के छगड़े का फाइदा अठा कर सना को भी मारे लेकिषा सर मैंने नहीं मारा किसी को भी सर्, ना एक्ता को ना सना को सर्थ मैं आपको इक बाता हूँ, मैं एक्ता को लेके गया था डॉक्टर दूबे के पास, उसके हवाले के अपने के लिए ताकि मेरा ऑपरेशन हो सके लेकिन सर्थ मैं सीधा घर चला गया था, गहने लाने के लिए ताकि मैं गहने लेके आऊ और गहने पेश दू और जो पैसा आएगा सर्थ उससे अपनी लाइफ अराम से बखा सको और जब केक्ता के गहने हाथ नहीं लगे तो गहनों के लालच में सना को मारूँगा सर्थ मैं सना को तू मारूँगा सर्थ मैंने तो खुड असकी अदद की बागने के लिए दिए क्या कर ये तेरी मार? क्या... मा... मुझे भेज रहे हैँ मैंना माद को शाँए पहुच्छ अगे आपी क्या मैं थेना से कुछ निया अबातिक मैं मदद कर सकता हूँ भागने, और तू मेरी मदद करें तो. Sanna, हमारी दील होई थी, कि Sanna भागेगी और फिर ऐसा लगेगा कि पैसा Sanna ने चुटाया है, और वो सारा पैसा मुझे लागे देदेगी, ते Sanna अपना ओपरेशन करा लूँ हो. सना अपना मोबाइल पूल की, Sanna, फोन भूलाई थी तुम अपना. असर फिर मुझे रेश्मो मेम के अभी जाना था साम, काम करने के लिए, प्राइवेट डान सर्वा था. सर आप CCTV चेक कर लो ना, ने वापस आगया था साम, और तब तक सना जिन्दा भी थी. राज को तुन नहीं फून कियाता है, कि Sanna का मर्डर हो गया है, तो पुलिस उसे थून रही है? सर वो तो मुझे आप लोगो के आने के बाद पता चाब, उन्हें हार खड़ा हो के चुट्चा बाप की बाते सुनता है. सर में घर कहता है, सच बता रहा हूँ. अचाता था कि राज को है, यहां से बाग जाए, तक यह मर्डर का और पैसे चुराने कल साम राज के उपढ लगे. सर, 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 नोईड़बस जैपो के डस्मन में हमें एक चाकू मिला, उस पे खून लगा था, सर में क्रॉस चेक करने के लिए बहा का CCTV फोटच मंगवा है, सर, यह देखे, सर, यह कंबल बाला आद्म, इस डस्मन में चाकू फेक के निकल जाता है, सर, अब यह देखे, यह सन आद्म, जा रही कि आदा है, सर, यह देखे, सर, यह देखे, सर, अब अब इस बाला नाखिया, जाना ताकि किसी CCTV में चेहरा नाए, यह दी बड़ी अकलमंदी का काम लेकिन एक गल्ति-गल्ति, बेसाक की बसन बेढ लिए और इस पूरे कांड में सिफ एक आजमी है जो बे के साथ में रहे तू तू तेरे घर से कंबल भी मिल गया है और उस खून से सने चाकू पर तेरे फिंगर प्रिंट भी मैच होगा अब ये बता कि क्यों और कैसे मार अपनी बैटी को एक तक पाथ बजे के करीब एक तम बदहवास इस्थिती में घराई साब तू विस हालत में? क्या? दमाजी ने खुद दूजे डॉक्टर के हवाले किया? देटा यही होता है खुली तुझोरी देख के सब लूपना चाहते है इसलिए मैं चाहता था कि तू रिष्ता ना तूडी इसमें मेरी क्या खलती थी, बाबा? वो आन्मी मार नहीं रहना चाहता मैं, मैं पुली सेशन जाओगी, मैं उन्हें नहीं छोड़ूगी बाबा, मेरे साथ चल रहे है और ही चल रहे है या फिर मैं टेली जाओगी? मैं चल रहाँ चल रहाँ यह बहुता सा रास्ता है बाबा तुम्हारा रास्ता यहीं खतम होता है क्या मितला? न्याय बहुत महंगा है बिटा उससे लडने की शक्ती हमारी नहीं तुम्हारी छोटी बहन की शादी भी करनी है तलाक्षुदा और बलतकारी की बहन से वो इशादे नहीं करेगा। और सानम, उसको क्यों मारा? जब डॉक्टर अरेस्ट हो गया, तो मुझे लगा कि राजन बच जाएगा। लेकिन मैं चाहता था कि उसको किये हुए की सजा सरूर मिले। कि मेरी बेटी एक्ता ने उचे बताया था कि राजन किसी रेश्मा नचनिया के प्यार गा। मैं किसी तरह उसका अड्रस पोच के उसके घर पहुच गया। माराजन भी मिल गया। तब उस रात मैंने देखा। मैं समझ क्या सा कि इसी लड़की की बज़े से इस राजन ने मेरी बेटी को छोड़ा है। यही सच्चा ही बथाने के लिए मैं सना के पास चलाएगी। बेटा, तुम यह लड़के के प्यार में हो, वो लड़का अच्छा नहीं। तुझे मेरी ममा ने भेजा है ना, देख बुटे, मेरे और मेरे राज के बीच में आएगा ना, तो मैं तुझे छोड़ूगी। सना अपने बॉइफरेंड राज के बारे में बात कर रही थी। सना और राजन का कोई लेना देना नहीं है। बिना वजा के अपनी बेटी और सना दोनों को मार दिया। अब सडो जेल में। अब मैं अनूप सोनी आपसे विदा लेता हूँ। पर मुलाकात होगी क्राइम पेट्रोल सतर्क में एक और नए कि इसके साथ। तब तक अपना और अपने परिवार का खयाल रखें, सतर्क रहें, सुरक्षित रहें और देखते रहें, क्राइम पेट्रोल सतर्क। जैए।